वेरी स्वीट नमस्ते एंड वार्म welcome दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन, इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज के इस वीडियो के थ्रू हम समझेंगे zebrafish के बारे में। ये जो फिश है इसकी जो धारी है वो बिल्कुल जेब्रा की तरह ही है, जैसा आप, आपने जेब्रा देखा होगा तो उसी की तरह जो है ये लगती है बिल्कुल, तो इसीलिए इसको नाम दिया गया है zebrafish. और ये बहुत सारे जो साइंटिस्ट हैं, बहुत सारे जो बायोलॉजिस्ट हैं, जो रिसर्चर्स हैं, तो वो इनके लिए, उनके लिए ये अट्रैक्टिव एक मॉडल बन गई है। तो आज इसी, इस वीडियो के थ्रू हम इसी को समझेंगे zebrafish के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं। Scientists at the Pune Research, Pune-based Agharkar Research Institutes have in study identified the gene found in the fish that help it generate the damaged part of its heart. जो साइंटिस्ट हैं, जो रिसर्चर्स हैं पुणे बेस्ड अगरकर इंस्टीट्यूट के, जो अगरकर इंस्टीट्यूट जो पुणे में है, वहाँ के साइंटिस्ट हैं, उन्होंने स्टडी किया है और स्टडी में ये आइडेंटिफाई किया है कि जो जीन है इस फिश में पाया जाता है, यानी ये जो मछली है इसके अंदर एक जीन पाया जाता है जो हेल्प करता है इसको, इसके डैमेज पार्ट को, यानी इसके जो हार्ट को, इसकी जो हार्ट का डैमेज पार्ट है उसको रीजनरेट करने में हेल्प करता है। यानी इसके अंदर एक ऐसा जीन पाया जाता है जो इसके हार्ट के डैमेज पार्ट को रीजनरेट करने में हेल्प करता है। अगर इसका एक बार मान लीजिए हार्ट इसका डैमेज हो गया या इंजरी हो गया तो वो इसके ये जो जीन है वो रीजनरेट करने में इसकी हेल्प करता है। zebrafish क्या है? तो ये एक स्मॉल फ्रेश वाटर फिश है, यानी दो, दो से तीन सेंटीमीटर लॉन्ग ये एक फ्रेश वाटर में पाई जाने वाली एक छोटी सी फिश है जो कि ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में पाई जाती है। यानी इसे एक्वेरियम में रखा जाता है, इसको घरों में भी लोग पालते हैं। The fish is native to South Asia's Indo Gangetic plain where they are mostly found in the paddy fields. और ये जो फिश है ये कहाँ की जो है नि-, निवासी है, अगर मूल निवासी देखा जाए कहाँ की है, तो ये साउथ एशिया की जो इंडो गैंगेटिक प्लेन है तो वहाँ पे ये पाई जाती है। Where they are mostly found in the paddy fields, जो पैडी फील्ड्स होते हैं वहाँ पे भी ये पाई जाती है, जो धान के खेत होते हैं। और स्टैगनेंट वाटर जो ठहरा हुआ पानी होता है, रुका हुआ पानी होता है, तो उसमें भी पाई जाती है, स्ट्रीम्स में पाई जाती है। और it is, it is a popular aquarium fish frequently sold under the trade name Danio. इसको जो इसको व्यापारिक इसका जो नाम है डाइनियो, उसके नाम से इसको बेचा जाता है। एक पॉपुलर, एक प्रसिद्ध एक्वेरियम फिश है, एक पॉपुलर एक्वेरियम फिश है जिसको ट्रेड नाम डाइनियो के नाम से इसको जो है सोल्ड किया जाता है, इसका व्यापार किया जाता है, इसको बेचा जाता है। Ability to heal their heart, इसके अंदर ये जो zebrafish है इसके अंदर एबिलिटी होती है कि ये अपने हार्ट को दोबारा से हील कर सकती है, उसको रीजनरेट कर सकती है। The ability of zebrafish to heal their heart after injury makes them an attractive model to investigate mechanism governing the regenerative process. यानी जो एबिलिटी है, जो क्षमता है इस फिश की हार्ट को रीजनरेट करने की आफ्टर इंजरी, यही इसे क्या करती है, एक अट्रैक्टिव मॉडल बनाती है। जो बायोलॉजिस्ट हैं वो बहुत टाइम से रिसर्च में लगे हुए थे कि ये जो रीजनरेट कैपेसिटी है इससे कुछ ह्यूमंस के लिए, इंसान के लिए भी अगर निकाला जाए तो इसके, इससे क्या होगा कि जो इसके लिए पूरी दुनिया में रिसर्च चल रही है कि ये जो हार्ट रिजनरेशन है ये कैसे हो रहा है। Researchers worldwide are actively working to understand the mechanism behind the heart regenerate in zebrafish for the last two decades. यानी पिछले लास्ट टू डिकेड से अगर देखा जाए तो जो ये जो रिसर्चर्स हैं, जो साइंटिस्ट हैं, वो ये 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 प्रयास कर रहे हैं कि जो इसके पीछे का क्या मैकेनिज्म है, जिससे कौन सा जीन है जिसके थ्रू ये जो zebrafish है ये हार्ट को रीजनरेट कर सकती है। The years of efforts have helped them identify the cellular communication network factor 2A यानी CCN2A, a gene that can promote heart regeneration. अब सालों के वर्षों के एफर्ट के बाद, प्रयास के बाद जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने ये आइडेंटिफाई किया, उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि ये जो जीन है सेलुलर कम्युनिकेशन नेटवर्क फैक्टर जो ये जीन है ये प्रमोट करती है हार्ट रिजनरेशन को, यानी ये जीन zebrafish के अंदर पाया जाता है। The cellular communication network factor ये जीन पाई जाती है इस मछली के अंदर, zebrafish के अंदर, जो इसके हार्ट रिजनरेशन को क्या करती है, हेल्प करती है। अब ह्यूमंस के लिए क्या सिग्निफिकेंस है, इसके लिए ह्यूमंस के लिए क्या महत्व है, तो cardiovascular disease are the number one cause of death globally, taking an estimate estimated 17.9 million lives each other according to the W H O. अब जो कार्डियोवैस्कुलर डिसीज़ है, अगर डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के अनुसार देखा जाए, according to W H O World Health Organization, तो जो कार्डियोवैस्कुलर डिसीज़ है इससे हर साल करीब 17.9 मिलियन यानी कि एक करोड़ अस्सी लाख के करीब लोग मर जाते हैं। ये सब डब्ल्यू एच ओ की अनुसार है कि जो कार्डियोवैस्कुलर डिसीज़ है इससे 17.9 मिलियन यानी एक करोड़ अस्सी लाख के करीब लोग यहाँ पे मर जाते हैं हमेशा इस डिजीज़ से। Human can not regenerate their heart upon myocardial damage and a person who suffered a heart attack can not functionally heal the damaged heart muscles resulting in reduced pumping efficiency. अब क्या होता है कि जो ह्यूमन है वो can't generate their hearts like skin और देखिए अगर ह्यूमंस जो है वो रीजनरेट की कैपेसिटी होती है लेकिन बड़े लेवल पे नहीं होती है, वो अपने स्किन को जो है रीजनरेट कर सकते हैं, लीवर को रीजनरेट कर सकते हैं, लेकिन जो बड़े लेवल पे लाइक हार्ट को रीजनरेट करना एक बहुत बड़ा मुश्किल काम होता है। तो जो मायोकार्डियल डैमेज है, मायोकार्डियल डैमेज है, हार्ट अटैक जो होता है, तो इससे क्या होता है कि जो मसल्स होती हैं, हार्ट अटैक आता है तो इससे जो मसल्स होती हैं वो डैमेज हो जाती हैं और इससे जो ह्यूमन होते हैं वो दोबारा से उसको हील नहीं कर पाते हैं, resulting in reduced pumping efficiency. यानी अगर एक बार हार्ट अटैक हुआ और हार्ट मसल्स डैमेज हो गई तो हार्ट की जो ब्लड पंपिंग एफिशिएंसी होती है, यानी जो पल्मोनरी वेन के थ्रू जो हमारे हार्ट में जो ब्लड आता है, इसके बाद जो पूरे बॉडी में जो ऑक्सीजन ब्लड को पहुंचाया जाता है और फिर इसके बाद क्या होता है कि जो ऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो हार्ट में आता है, तो ये ब्लड को सर्कुलेशन का काम करता है, पंपिंग करने का काम करता है। लेकिन अगर एक बार हार्ट मसल्स डैमेज हो जाती है तो जो हार्ट की ब्लड पंपिंग इफिशियंसी होती है वो कम हो जाती है।
While on the other hand, this unique fish has, uh, has the uh, full potential to regenerate its heart and restore its functions after injury. लेकिन अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो ये जो यूनिक फिश है, ये जो zebrafish है, इसके अंदर एक फुल पोटेंशियल होता है कि ये अपने हार्ट को रिजनरेट कर सकती है, रिस्टोर कर सकती है। और आफ्टर इंजरी, मतलब अगर एक बार इसका हार्ट डैमेज हो जाता है तो इसके अंदर ये पोटेंशियल होता है कि हार्ट को रिजनरेट कर सकती है। और उसके पीछे जो uh, जो जीन है, अभी आपने देखा ये the cellular communication network factor, ये जो जीन है ये इसको जो है हार्ट रीजनरेशन हार्ट रीजनरेशन को प्रमोट करती है। Till now there is no treatment available to restore the damaged heart function in humans. Hence scientists have sought to decode the heart regeneration process using this model animal. और अब तक अगर देखा जाए तो ह्यूमन के डैमेज हार्ट को रीजनरेट करने का कोई भी ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है। तो जो जो हार्ट जो साइंटिस्ट हैं वो इस जो मॉडल एनिमल्स है, यानी ये जो zebrafish है, इसके इसको यूज़ करके, इस इसका मॉडल यूज़ करके जो रीजनरेशन प्रोसेस है उसको क्या करें, डिकोड करने की जो है वो अब मांग कर रहे हैं इसकी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, Anurag Educational Academy को सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर प्रेस कर दें ताकि जो भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंचती रहे। Thanks for watching, be careful, bye bye.